तो कहाँ गया सुशांत सिंह राजपूत? कहाँ है सुशांत? ना पोस्टर में, ना बैनर पर, ना किसी की जुबा पर, कहीं पे भी वो आज नहीं है। किस लिए नहीं है? अचानक सुशांत सिंह राजपूत की नाम लेना सब बंद क्यों, किस लिए कर दिया? बस गिने चुने कुछ लोग जो कि उनके डाईहार्ट fans है, उनके अलावा कोई पोस्टर बैनर जो कि कुछ महीने पहले भी हमें रोड पर बड़े बड़े बैनर देखने को मिलता था, जहां पे बड़े बड़े अक्षरों पे लिखा हुआ था जस्टिस फॉर सुशांत, कहां गया वो? अचानक सब रातों रात गायब किस लिए हो गया है? कभी गौर किया आप लोगों ने? बताएंगे आप लोगों को इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hello guys, welcome to Charapona. Charapona में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। कुछ दिन पहले भी हर पॉलिटिकल पार्टी का मेन मुद्दा था सुशांत सिंह राजपूत। हर कोई सुशांत सिंह राजपूत को लेकर बात कर रहा था, उसके लिए जस्टिस का मांग कर रहा था, मगर अचानक सब बंद किस लिए कर दिया? एक्चुअली ये बंद तब हुआ है जब बिहार में पहला दफा का इलेक्शन खत्म हुआ और सेकंड दफा का इलेक्शन स्टार्ट होने वाला था, उस टाइम पे ये खत्म हो गया था, क्योंकि उस वक्त एम्स का जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट सामने आ चुका था और एम्स ने दावा किया था कि सुशांत सिंह राजपूत मर्डर नहीं है बल्कि ये सुसाइड का घटना है। और तब से हर कोई चुप है, दिल्ली से लेकर बिहार तक कोई भी इसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा है। और एक बार याद करके देखिए आप लोग, सबसे पहले सीबीआई का मांग किसने किया था? तेजस्वी यादव ने। तेजस्वी यादव अब चुप बैठे हैं क्योंकि शायद हर पॉलिटिकल पार्टी को यह लग रहा है कि सुशांत सिंह का ये इमोशन को लेके हम हमारी वोट बैंक को और बढ़ा नहीं पाएंगे। जितना होना था वो हो चुका है, जिसके कारण कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो या फिर कोई भी पॉलिटिकल लीडर हो, कोई इस मुद्दे के ऊपर बात नहीं कर रहा है। बक्सर एक बहुत ही परिचित जगह है जहां पे मैक्सिमम राजपूत लोग रहते हैं। तो उस राजपूत लोगों की जो वोट है वो वोट लेने के लिए पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स सुशांत सिंह राजपूत का ये राजपूत शब्द को बहुत इस्तेमाल किया था ताकि उन राजपूतों की वोट लिया जाए। पर उसके बाद जब एम्स ने अपना फाइनल रिपोर्ट सबमिट किया, वो लोग भी चुप हो गए, क्योंकि उन लोगों का ऐसा कोई मतलब नहीं है, कोई पॉलिटिकल पार्टी का ऐसा कोई मतलब नहीं बनता है कि उसके ऊपर जांच करे क्या हुआ क्या नहीं हुआ, इसके ऊपर थोड़ा सा हम काम करें। अरे आखिर तो वो बिहार से ही बिलोंग करता था ना, तो बिहार वाले इसके ऊपर क्यों जांच नहीं करेंगे? क्यों इसके लिए जस्टिस का मांग अगर कोई करता है तो वो कंटिन्यू क्यों नहीं रखेंगे? इसको तो रखना चाहिए ना। मगर उन लोगों का क्या, वो लोग सोच रहे हैं कि अरे बाप रे, अगर एम्स ने बोल दिया है तो मतलब बहुत बड़ा काम है, एम्स के ऊपर हम कैसे बात कर सकते हैं? वो तो डॉक्टर लोगों ने जांच पड़ताल करने के बाद ही शायद कुछ ना कुछ बोले हैं, तो उन लोगों के ऊपर तो हम लोग बात नहीं कर पाएंगे। वो जो रिपोर्ट दिया है वही फाइनल रिपोर्ट है। अरे एम्स पूरा बिका हुआ है, पूरा ही बिका हुआ है एम्स, जिसके कारण एम्स का रिपोर्ट के ऊपर कोई बात करना चाहता नहीं है। ये तो बस आप और हम हैं जो इतना कोशिश कर रहे हैं कि आखिर में वो केस क्या था जानने के लिए, मगर खुद बिहार वाले भूल चुके हैं सुशांत सिंह राजपूत को। क्या सही है? अगर बिहार वाले अगर वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग कमेंट पे जाके मुझे बताइए कि बिहार के लोग क्या भूल गए हैं सुशांत सिंह राजपूत को। आप तो पॉलिटिकल पार्टी का यह भी कहना है कि सुशांत सिंह राजपूत नशा करता था और जिसके चलते उनकी पतन हुआ है। इतना बड़ा एक कोडेड लाइन उन लोगों ने बताया कि उनका पतन, कोई पतन वतन कुछ नहीं हुआ था, कोई नशा भी नहीं करता था, उनको जबरदस्ती ड्रग्स दिया जाता था। वो खुद से ड्रग लेने वाला इंसान नहीं था, उनको ड्रग इंजेक्ट करके उनको एडिक्टेड कर दिया गया था। और आप लोग ये कैसे कह रहे हैं जो कि आप लोगों का घर का ही बेटा था सुशांत सिंह राजपूत। जब पॉलिटिकल पार्टी का काम खत्म हो गया है, उन लोगों को पता चल चुका है कि सुशांत सिंह राजपूत की ये नाम यूज करके हम लोगों का और ज्यादा दिन तक नहीं चलेगा, तो जिसके बाद सुशांत सिंह राजपूत की नाम लेना भी वो लोग बंद कर दिए हैं। और मुझे आप लोग ये बताइए कि जब तक सुशांत सिंह राजपूत जिंदा था तब तक कितना जन जानते थे कि सुशांत सिंह राजपूत बिहार से बिलोंग करता है। उनके मरने के बाद उनका जो इमोशन है उनको लेके थोड़ा सा लोगों की सिंपैथी गेन करने के लिए उनको एक टॉपिक बनाया गया था। जो लोग न्यूज में इंटरेस्ट रखते हैं उन लोगों को पता होगा कि लॉकडाउन के टाइम पे लगभग चौदह वर्कर्स ट्रेन के नीचे आके मर गया था, पर कहीं भी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के तरफ से वो वर्कर्स को लेके कोई भी बात नहीं हुआ, ऐसे कि दिल्ली यानी सेंट्रल तक भी कोई बात नहीं हुआ था। मगर उस टाइम पे सुशांत सिंह राजपूत के ऊपर बहुत चर्चा चल रहा था, बहुत सुशांत सुशांत करके फुदक रहा था हर कोई। मगर जब उन लोगों को लगा कि इसके ऊपर और दाल गलने वाला है नहीं, तब सब कोई चुप। और ऐसे ही सुशांत सिंह राजपूत को अलविदा कर दिए हर कोई पॉलिटिकल पार्टी के लीडर से शुरू करके पूरा बिहार के जनता भी, क्योंकि जब तुम चले जाओगे तो तुम भी अपने घर की पराया हो जाओगी, और यही बात सच है। पर आज भी मुझे ये यकीन है कि देश की कहीं कोने में कोई भी सुशांत की असली भक्त जो है, सुशांत के असली फैन जो है, वो कभी उनको भूलेगा नहीं, वो हमेशा याद रखेगा। और साथ ही साथ सुशांत सिंह राजपूत की हर एक fans का यही नीड रहेगा कि आखिर में एक्चुअल घटना क्या है, क्या वो जिंदा है या नहीं। तो दोस्तों यही था इस वीडियो का मेन मकसद कि मुझे लग रहा था कि इसके ऊपर थोड़ा सा बातचीत करना चाहिए, क्योंकि सुशांत को लेके एक टाइम पे बहुत राजनीति का खेल खेला गया था और जब काम खत्म हो गया तो उनको भी साइड कर दिया गया था। तो दोस्तों मिलेंगे हमारी अगले वीडियो पर, टिल then सबको अच्छा रहिएगा, सुस्त रहिएगा, टाटा।